हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताएंगे photo ko clean kaise karte hai और photo ka dress chang kaise karte hai। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने Photoshop को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मेरा Photoshop ओपन हो गया। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद हम photo को ओपन करेंगे। photo को ओपन करने के लिए हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप पे एक photo है। इस photo को हम माउस से पकड़ेंगे, इस तरह से खींचेंगे और Photoshop में लाएंगे। इसके बाद हम ला के यहाँ छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं मेरा photo ओपन हो गया। इसके बाद हम यहाँ क्लिक करके बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद सबसे पहले हम photo को क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए हम क्रॉप टूल को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम माउस का बटन दबा के इस तरह से इसको photo को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम अपने कीबोर्ड को एरो की से थोड़ा इसको इधर कर लेते हैं। करने के बाद हम अपने कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देंगे। आप देख सकते हैं photo क्रॉप हो गया। इसके बाद हम photo में थोड़ा लाइट बढ़ाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा लाइट कम है, तो लाइट बढ़ाने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम दबाएंगे। इसके बाद लाइट बढ़ाएंगे, ऊपर करेंगे, हम माउस का बटन दबा के इस तरह से ऊपर करेंगे, लाइट थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा लेंगे। उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। इसके बाद हम photo को साफ करेंगे। photo को साफ करने के लिए आपको यहाँ ऊपर इमेज पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ एडजस्टमेंट पे, उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, यहाँ सेलेक्टिव कलर पे आपको यहाँ क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, इस तरह से माउस का बटन दबा के इस तरह से थोड़ा सा यहाँ इसको photo के हिसाब से बढ़ा लेना है। उसके बाद बढ़ाने के बाद आपको यहाँ रेड पे क्लिक करना है, यहाँ नीचे आ जाना है, आपको ब्लैक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ राइट साइड में इस तरह से इसको photo के हिसाब यहाँ बढ़ा लेना है, यहाँ से बढ़ा लेते हैं। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद हम ब्रश से photo को clean करेंगे। ब्रश से photo को clean करने के लिए आपको देख लीजिए इस वाले टूल को यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ से कहीं गोरे चेहरे पे आपको यहाँ इस तरह से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ से ब्रश ले लेना है, यहाँ से ब्रश ले लेना है। उसके बाद यहाँ ऊपर आप यहाँ देख सकते हैं ओपेसिटी आपको यहाँ दस रखना है। उसके बाद फ्लो यहाँ सौ कर लेना है। इसके बाद ब्रश के साइज़ को अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से छोटा बड़ा करके इस तरह से, इसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से photo को आप clean करेंगे।
तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo clean हो रहा है। इस तरह से माउस का बटन दबा के photo ko clean कर सकते हैं। इस तरह से आपको ब्रश से photo ko clean कर लेना है। ब्रश के साइज को अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से छोटा बड़ा करके इस तरह से माउस का बटन दबा के इस तरह से photo को आप यहाँ से क्लीन कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo किस तरह से क्लीन हो रहा है बहुत आसानी के साथ। इस तरह से कोई भी photo को आप एडिट कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo clean हो गया। इसके बाद हम photo का कलर बैलेंस करेंगे। कलर बैलेंस करने के लिए हम अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी दबाएंगे। इसके बाद हम यहाँ क्लिक करके photo के हिसाब से आपको यहाँ से इस तरह से कर लेना, कलर बैलेंस कर लेना। तो यहाँ से हम कलर बैलेंस कर लेते हैं यहाँ से। इसके बाद कलर बैलेंस करने के बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ थोड़ा बाल भूरा है तो इसको हम ब्लैक करेंगे। ब्लैक करने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ इस वाले टूल पे आपको यहाँ अपने माउस का राइट बटन क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ दूसरा टूल को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसके भी आप इसको भी अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से छोटा बड़ा करके इस तरह से इसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से बाल को ब्लैक कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं बाल ब्लैक हो रहा है। इसके बाद photo को थोड़ा जूम कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ आँख को भी थोड़ा ब्लैक कर सकते हैं छोटा करके इस तरह से। यहाँ इसके बाद आईब्रो पे भी यहाँ ब्लैक कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo clean हो गया। इसके बाद photo का बैकग्राउंड चेंज करेंगे। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ मैजिक टूल को यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद photo को थोड़ा जूम कर लेते हैं। यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बाल बड़ा है तो इसको हम बाल को काटेंगे। यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बाल यहाँ बड़ा है तो इसको बाल को काटेंगे। बाल को काटने के लिए आपको देख लीजिए क्या करना है। इस वाले टूल को माउस का राइट बटन क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से पॉलीगॉन लैसो टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के माउस का बटन दबा के शिफ्ट बटन छोड़ देंगे। इस तरह से माउस से जितना आपको बाल को काटना है इस तरह से माउस से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद डबल क्लिक कर देंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। इस तरह से माउस का बटन दबा के जितना आपको कहीं बाल को काटना है तो यहाँ से इसको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बाल बढ़ा है तो इसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप पीछे किस कलर का बैकग्राउंड रखना चाहते हैं। बैकग्राउंड लेने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आप यहाँ से कोई भी कलर क्लिक करके ले सकते हैं। तो यहाँ से हम ब्लू पे क्लिक कर देते हैं, उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद कीबोर्ड का डिलीट बटन दबा देंगे। आप देख सकते हैं मेरा photo का बैकग्राउंड चेंज हो गया। इसके बाद हम यहाँ इसको जूम माइनस कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं किसका dress change करेंगे। dress change करने के लिए हम सिलेक्शन को हटाएंगे, कंट्रोल डी प्रेस कर देंगे, सिलेक्शन हट जाएगा। उसके बाद हम dress change करेंगे। dress change करने के लिए हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फाइल है, हम फाइल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं हम डाउनलोड करके ड्रेस को रख लिए हैं। तो यहाँ से हम एक ड्रेस को यहाँ से इस तरह से उठा लेते हैं। तो यहाँ इस यहाँ इस पर हम क्लिक करके माउस से इस तरह से माउस से क्लिक करके यहाँ से Photoshop में लाएंगे। इसके बाद छोड़ देंगे। उसके बाद हम इस पर इसको हम मूव करेंगे। मूव करने के लिए हम मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उस, उसके बाद माउस से क्लिक करके ला के इस पर छोड़ देना है। इसके बाद हम यहाँ क्लिक करके बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद इसको आप यहाँ देख सकते हैं, इसके यहाँ सिलेक्शन है। आप यहाँ देख सकते हैं सिलेक्शन यदि इस photo पे नहीं आ रहा है तो आपको देख लीजिए क्या करना है, ऊपर यहाँ इस पर क्लिक कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पर भी क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद इसको हम बड़ा करेंगे। बड़ा करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के माउस का बटन दबा के इस तरह से इसको यहाँ से बड़ा कर लेना है। यहाँ से इसको हम बड़ा कर लेते हैं। उसके बाद इंटर बटन दबा देंगे। इसको थोड़ा सा और हम बड़ा करेंगे, यहाँ से इसको एडजस्ट करेंगे। इस तरह से आपको बड़ा करके यहाँ से इसको एडजस्ट कर लेना है इस तरह से। तो यहाँ से इसको हम, तो आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा ड्रेस का साइज थोड़ा बड़ा हो गया। तो इसको हम क्लिक करके यहाँ से इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। आप भी देख सकते हैं बड़ा है, थोड़ा सा इसको हम छोटा और कर लेते हैं इस तरह से। थोड़ा और यहाँ से हम छोटा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ माउस का बटन दबा के इस तरह से यहाँ से इसको हम एडजस्ट करेंगे। इसको और एडजस्ट अच्छे से एडजस्ट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का एरो की से यहाँ इसका सहायता ले सकते हैं, इधर उधर इसको कर सकते हैं। तो हम इसको कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं एडजस्ट हो गया। इसके बाद हम photo पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद photo को थोड़ा यहाँ जूम कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा यहाँ पीछे का ड्रेस यहाँ दिख रहा है, पीछे का ड्रेस यहाँ दिख रहा है। तो इसको हम यहाँ क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए आपको देख लीजिए photo पे क्लिक कर देना है यहाँ photo पे। उसके बाद आपको देख लीजिए क्या करना है, यहाँ लेसो टूल को यहाँ से उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद यहाँ शिफ्ट बटन दबा के इस तरह से माउस से इसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, उसको डबल क्लिक कर देना है, उसके बाद डिलीट बटन दबा देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो गया। इस तरह से यदि आपके इस साइड में दिख रहा है ड्रेस तो यहाँ इसको भी इस तरह से यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ डबल क्लिक कर देंगे, उसके बाद डिलीट बटन दबा देना। आप यहाँ देख सकते हैं पीछे का बैकग्राउंड रिमूव हो गया। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा किस तरह से photo clean भी हो गया और photo का dress change भी हो गया। तो आप यहाँ देख सकते हैं बहुत आसानी के साथ photo को clean कर सकते हैं और photo का dress change कर सकते हैं। तो हम photo को सेव कर लेते हैं। कंट्रोल एस बटन दबाएंगे, photo को यहाँ डेस्कटॉप पे इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ जेपीजी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। उसके बाद हम Photoshop को यहाँ से मिनिमाइज कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं डेस्कटॉप पे मेरा सेव हो गया। तो इसको हम क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo clean हो गया और photo का dress change हो गया। इस तरह से आप बहुत आसानी के साथ photo clean कर सकते हैं और photo का dress change कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए।